तो देखते ही देखते तुम्हारा भाई युधिष्ठिर लेकर आ गया एक और नई ज़बरदस्त वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही अमेजिंग और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट कर देना। तो जैसा कि भाई आप सभी ने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं W C C three career mode bowling tricks. Video start करने से पहले मैं तुम्हें कुछ बातें याद दिला ध्यान में ला दूं कि पहली बात भाई wcc3 के अंदर कोई भी ट्रिक परमानेंट नहीं है, सब टेम्परेरी ट्रिक है, कभी काम करती कभी नहीं करती हैं, ये बात आप ध्यान में रखना, ठीक है। दूसरी बात, wcc3 में हमारे पास लिमिटेड ओवर होते हैं, तो ये भी बहुत मुश्किल है कि हमें 10 के 10 विकेट मिल जाए, बहुत ही रेयर चांस होता है 10 के 10 विकेट मिलना, क्योंकि एक ओवर तो अगले बंदे को मिलना ही मिलना, आप एक ओवर में 6 ही विकेट ले सकते हो, ठीक है। और जो लास्ट एंड फाइनल थिंग है वो ये है कि भाई रन बहुत जाते हैं wcc3 में, तो जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ ना, ना कि उससे केवल विकेट ही मिलेंगे, उससे रन भी रुक जाएंगे। मान लो जिस ओवर में ये हो कि ये बंदे लॉफ्ट नहीं मारना चाहते, उस ओवर में आपको रन भी नहीं जाएंगे। तो चलो ज़्यादा बकवास नहीं करते और वीडियो को कर लेते हैं शुरू। सबसे च-, पहले चलते हैं हमारे ब्रह्मास्त्र यानी फील्डिंग। तो फील्डिंग क्या करनी है आपको, आपको सिंपल फील्डिंग मिलेगी। तो ये जो ये डीप स्क्वायर पे बंदा है उसको लिया आओ स्क्वायर लेग पे, जो आपकी स्लिप में लगा था उसे रख दो फाइन लेग पे, फाइन लेग यानी सर्कल के अंदर, ठीक है, जो गली होती है हमारी। तो अभी ये सेट नहीं हो रहा, पहले सेट कर लेता हूँ। और जो थर्ड मैन पे है ना, ऑफ साइड में कोई छेड़छाड़ नहीं करनी, थर्ड मैन वाले को ले आओ लॉन्ग ऑफ पे, और लॉन्ग ऑफ पे ऐसे सेट करना, ग्रे सर्कल से बिल्कुल टच होते हुए, सर्कल से थोड़ा सा बाहर और बाउंड्री लाइन से थोड़ा सा अंदर, ठीक है। और जो आपका मिड ऑन पे था उसको भी लॉन्ग ऑन पे ले आओ, जैसे आपने लॉन्ग ऑफ पे लिया था फील्डर, बिल्कुल सेम, और बाकी कुछ चेंज नहीं करना है बस। अब यहाँ से अपनी वीडियो हो जाएगी शुरू। अब आ, अब आ जाते हैं भाई, अगर आप राइटी को बॉल डाल रहे हो तो आपको अंपायर के लेफ्ट से डालना है, और आप लेफ्टी को डाल रहे हो तो अंपायर के राइट से। तो हमारा बैट्समैन राइट हैंड है तो हम अंपायर के लेफ्ट से डालेंगे। जो लाइन है वो रखनी है आपको ऑफ स्टंप के हल्का सा बाहर और ऑफ स्टंप के हल्का सा अंदर, यानी बीच में जो बॉल का थप्पा गिरे ना वो ऐसी जगह गिरे कि बॉल ऑफ स्टंप के बाहर भी जा सके और बॉल ऑफ स्टंप के अंदर भी आ सके उसी एंगल से, ठीक है। और जो आपका क्रशर होता है जिससे हम स्विंग स्विंग कराते हैं, स्विंग और इन स्विंग आउट स्विंग, उसको बिल्कुल मूव नहीं करना है। अगर आप चाहते हो कि आपको विकेट नहीं मिल रहा तो आप उसको स्ट्रेच कर सकते हो ताकि बॉल स्लो डाले, बाकी उसको बिल्कुल नहीं टच करना है, मैं जहाँ तक रिकमेंड करूँगा। तो जैसे पहला विकेट मिल चुका है, मैं दूसरा विकेट लेने जा रहा हूँ, वही लेंथ रखी मैंने और ये मार दिया हमने बोल्ड, क्योंकि डिफेंस करने आया था बाहर निकल कर, लेकिन उसे लगा ये गेंद बाहर जाएगी, लेकिन ये बाहर नहीं गई, ये अंदर आ गई। तो ऑफ स्टंप के आधी बॉल अंदर, जो क्रशर आपका वो आधा अंदर पुट होना चाहिए और आधा बाहर, तब तभी ये बॉल बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट लैंड होगी।
ठीक है। तो भाई हमें, मैं गारंटी देता हूँ आपको एक मैच में एक से पाँच विकेट के बीच में मिलने के चांसेस हैं। एक से पाँच विकेट के लिए बीच आपको मिलने के चांसेस है भाई, रन भी जा सकते हैं। वैसे मेरी किस्मत अच्छी थी, इस मैच में मुझे सिर्फ छः रन पड़े, चार ओवर में छः रन पड़े और मैंने छः विकेट ले लिए। एक और विकेट मिल जाएगा, देखा इजी विकेट मिल गया। इसका कारण भी बता देता हूँ भाई, कई पूछेंगे इसका कारण क्या है, तो कारण बता देता हूँ। जो हम, जो ये बैट्समैन है ना कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो उसी थप्पे से बॉल गिरकर बाहर भी जा सकती है और अंदर भी, तो ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम बाहर के लिए खेलें या अंदर के लिए। और जब ये ऐसे कंफ्यूज होते हैं तो इनके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि हम इस शॉट को स्ट्रेट खेलेंगे। तो आप देखोगे अगर आपको सिक्स भी पड़ते हैं ना इस लेंथ पे, तो वो आपको सामने की तरफ पड़ेंगे। और भाई एक और बात बता दूं, अगर इस गेंद पे आपको लेग में या ऑफ साइड पे छक्का पड़ता है तो ये मान लेना आपकी लेंथ गलत पड़ रही है। आप एक बार फिर वीडियो देखना और लेंथ जहां मैंने रखी वहीं रखना, बिल्कुल रिकमेंडेड है, ठीक है। बस वीडियो में इतना ही यार। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो और ये ट्रिक्स आपकी काम कर जाए तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट कर देना। ना भी करे तो भाई कमेंट ज़रूर करना ताकि मैं नई वीडियो ढूंढ पाऊँ, ठीक है। तो चलते हैं भाई, bye bye, tata, see you.